नमस्कार साथियों, जो मेहनत पे भरोसा करते हैं वो किस्मत की बात कभी नहीं करते हैं। तो आइए कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न आपके लिए आज के सफ़र शुरुआत करते हैं। भारत में राष्ट्रीय आय का आकलन सबसे पहले किसने किया था? याद रखना दादा भाई नौरोजी ने। विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है ये तो आप सभी को पता होगा, तो जल्दी से ये आंसर कमेंट बॉक्स में छापो। आंसर हो जाएगा पाँच जून को। क्या हो जाएगा? पाँच जून को। आगे बढ़ते हैं, किस वृक्ष को पर्यावरणीय संकट माना जाता है? ये भी प्रश्न कई बार एग्जाम में आया हुआ है। याद रखना यूकेलिप्टस को पर्यावरणीय संकट के रूप में मानते हैं। सर्वाधिक ओजोन क्षयकारी गैस कौन सी है? बताओ सर्वाधिक ओजोन जो है वो क्षयकारी गैस कौन सी है? तो क्लोरोफ्लोरोकार्बन जो है ये सर्वाधिक ओजोन क्षयकारी गैस मानी जाती है। पर्यावरण का रक्षा कवच किसे कहा जाता है? बताओ पर्यावरण का रक्षा कवच कौन है? तो याद रखना पर्यावरण का जो रक्षा कवच है वो ओजोन परत को कहते हैं। ओजोन परत जो है ये पर्यावरण का रक्षा कवच के रूप में कहते हैं। पर्यावरण सुरक्षा अधिनियम कब बना? बताओ पर्यावरण सुरक्षा अधिनियम कब बना है? ये भी प्रश्न कई बार एग्जाम में आया हुआ है। तो आंसर हो जाएगा 1986 में। क्या हो जाएगा? 1986 में। आगे बढ़ते हैं, जल संरक्षण एवं प्रदूषण नियंत्रण अधिनियम बताइए ये कब बना? कौन सा पूछ रहे हैं? जल संरक्षण एवं प्रदूषण नियंत्रण अधिनियम। तो याद रखना ये 1974 में बना है। कब बना है? 1974 में। पर्यावरण की सुरक्षा मूल कर्तव्य है, इसका उल्लेख किस अनुच्छेद में किया गया है? बताओ भाई किस अनुच्छेद में किया गया? याद रखना अनुच्छेद इक्यावन ए, इक्यावन ए में पर्यावरण की सुरक्षा का मूल कर्तव्य कहा है। पर्यावरण की सुरक्षा मूल कर्तव्य है, यह किस संविधान संशोधन के अंतर्गत जोड़ा गया है? याद रखना बयालीसवां संविधान संशोधन जो 1976 में हुआ था। वन अनुसंधान संस्थान केंद्र कहाँ स्थित है? बताइए वन अनुसंधान संस्थान केंद्र कहाँ है? जल्दी जल्दी से आंसर बताइए भाई सभी लोग। तो याद रखना ये देहरादून में है। कहाँ है ये? देहरादून में। ये भी कई बार प्रश्न एग्जाम में आया हुआ है। बताइए वर्षा वन अनुसंधान संस्थान कहाँ है? बताओ ये जो वर्षा वन अनुसंधान संस्थान है ये कहाँ है? तो याद रखना ये जोरहट में है। कहाँ है ये? जोरहट में। आगे बढ़ते हैं, वन आनुवंशिकी एवं वृक्ष प्रजनन संस्थान कहाँ स्थित है? बताइए ये संस्थान कहाँ स्थित है? तो जो कोयम्बटूर है, ये संस्थान कोयम्बटूर में स्थित है। आगे बढ़ते हैं। वन उत्पादकता केंद्र कहाँ स्थित है? बताओ वन उत्पादकता केंद्र जो है ये कहाँ स्थित है? सभी लोग जल्दी जल्दी से आंसर बताते रहो। जो आंसर आपको आते हैं वो कमेंट बॉक्स में छाप दो, जो नहीं आ रहे हैं उनको सीखो अच्छे से। याद रखना वो रांची में है। गिद्ध संरक्षण परियोजना कब से प्रारंभ की गई है? बताओ भाई ये वाली परियोजना यानी गिद्ध संरक्षण वाली कब से प्रारंभ की गई है? तो याद रखना 2006 से। कब से प्रारंभ की गई है? 2006 से। गैंडा संरक्षण परियोजना कब शुरू हुई? बताओ जो गैंडा संरक्षण परियोजना है ये कब शुरू की गई है? तो उन्नीस सौ सतासी में। याद रखिएगा, आप सभी लोग सुबह आठ बजे का समय निकाला करें, छोटे-छोटे प्रश्नों को अच्छे से तैयार करें तो आपके पास एक दिन बड़ा रूप लेके ये क्वेश्चन साबित हो जाएंगे। कछुआ संरक्षण परियोजना कब शुरू हुई? बताओ कछुआ संरक्षण परियोजना कब शुरू हुई? तो याद रखना 1975 में। बाघ संरक्षण परियोजना कब शुरू हुई? अभी आपने कछुआ देखा था, अब आप बाघ देखिएगा। बाघ संरक्षण परियोजना कब शुरू हुई? तो याद रखना ये 1973 में है। कब है? 1973 में। विश्व वन्य जीव संरक्षण कोष कहाँ पर स्थित है? बताइए वन्य जीव संरक्षण कोष कहाँ पर स्थित है? जल्दी जल्दी से आंसर बताओ भाई। तो इसका आंसर हो जाएगा स्विट्जरलैंड। क्या हो जाएगा? स्विट्जरलैंड। आगे बढ़ते हैं। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल किससे संबंधित है? यह भी प्रश्न कई बार एग्जाम में आया हुआ है और आने वाले एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है। बताइए मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल किससे संबंधित है? तो ओजोन परत के संरक्षण से। किससे संबंधित है? ओजोन परत के संरक्षण से। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल किस वर्ष हुआ था? बताओ ये किस वर्ष हुआ था? तो याद रखना ये उन्नीस सौ सतासी में हुआ था। कब हुआ था ये? उन्नीस सौ सतासी में हुआ था। वियना समझौता कब हुआ? बताओ ये वियना समझौता जो है ये कब हुआ था? जल्दी जल्दी से आंसर बताओ। इसका तो आंसर आपको आता होगा। वियना समझौता कब हुआ? उन्नीस सौ पचासी में। कब हुआ ये? उन्नीस सौ पचासी में। पहला पृथ्वी शिखर सम्मेलन कब आयोजित किया गया? बताओ जो पहला पृथ्वी शिखर सम्मेलन है ये कब आयोजित किया गया? तो याद रखना उन्नीस सौ बानवे में। कब आयोजित किया गया? उन्नीस सौ बानवे में। पृथ्वी शिखर सम्मेलन किस शहर में आयोजित किया गया था? बताओ भाई।
तो याद रखना रियो डी जेनेरियो में। कहाँ है ये? रियो डी जेनेरियो में आयोजित किया गया था। इससे भी संबंधित प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। क्योटो प्रोटोकॉल कब हुआ था? बताओ क्योटो प्रोटोकॉल कब हुआ था? तो उन्नीस सौ सत्तानवे में। कब हुआ था? उन्नीस सौ सत्तानवे में। क्योटो प्रोटोकॉल कब से लागू हुआ? बताओ ये लागू कब से हुआ? जल्दी जल्दी से आंसर बताओ। तो क्योटो प्रोटोकॉल जो है 2005 से लागू हुआ है। कब से हुआ है? 2005 से। बताइए क्योटो प्रोटोकॉल किससे संबंधित है? बताओ ये वाला प्रोटोकॉल किससे संबंधित है? अभी आपने मॉन्ट्रियल से संबंधित क्वेश्चन किए थे, अब आप क्योटो से संबंधित क्वेश्चन कर रहे हैं। तो याद रखना ये प्रोटोकॉल ग्रीन हाउस गैसों से संबंधित है। 5 जून को विश्व पर्यावरण दिवस किस सम्मेलन में घोषित किया गया था? बताओ वो कौन सा सम्मेलन था? तो याद रखना स्टॉकहोम सम्मेलन था जो 1972 में हुआ था। टाइगर मैन ऑफ इंडिया किसे कहा जाता है? तो याद रखना कैलाश में पारिस्थितिक के जनक कौन है?
भारत श्रृंखला।
याद रखना डॉक्टर रामदेव मिश्रा। कौन है डॉक्टर रामदेव मिश्रा? आज आपको पर्यावरण से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न करवाते हैं। बताइए विश्व वन्य जीव दिवस कब मनाया जाता है? तो याद रखना 3 मार्च को। कब मनाते हैं? 3 मार्च को। आगे बढ़ते हैं, विश्व ओजोन दिवस कब मनाया जाता है? बताओ विश्व ओजोन दिवस कब मनाया जाता है? तो 16 सितंबर को। कब मनाते हैं? 16 सितंबर को ओजोन दिवस मनाते हैं। भारत में हरित क्रांति के जनक कौन हैं? बताओ भारत में हरित क्रांति के जनक कौन हैं? तो याद रखना एम एस स्वामीनाथन जो हैं ये भारत में हरित क्रांति के जनक हैं। पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? इसको भी अच्छे से याद रखना। बताओ पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? तो 22 अप्रैल को। कब मनाते हैं? 22 अप्रैल को पृथ्वी दिवस मनाते हैं। विश्व जल दिवस कब मनाया जाता है? बताओ भाई विश्व जल दिवस कब मनाते हैं? तो 22 मार्च को। 22 मार्च को विश्व जल दिवस मनाते हैं। तंबाकू मुक्त दिवस कब मनाया जाता है? बताओ तंबाकू मुक्त दिवस कब मनाते हैं? तो याद रखना 31 मई को। कब मनाते हैं? 31 मई को। ये आपके सारे दिवस पर्यावरण से संबंधित हैं जो कई बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। विश्व पर्यावरण संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है? तो ये दिवस 26 नवंबर को मनाते हैं। कब मनाते हैं? 26 नवंबर को। मरुस्थलीकरण रोकथाम दिवस कब मनाया जाता है? बताओ भाई ये कब मनाते हैं? तो याद रखना 17 जून को। कब मनाते हैं? 17 जून को। भारत सरकार ने पर्यावरण संरक्षण अधिनियम कब लागू किया था? बताओ भाई कब लागू किया था? 1986 में। कब लागू किया था? 1986 में। भारत में सर्वाधिक रेडियोधर्मी प्रदूषण कहाँ पाया जाता है?
बताओ सर्वाधिक रेडियोधर्मी प्रदूषण कहाँ पाया जाता है? तो याद रखना केरल में। कहाँ पाया जाता है? केरल में। नाभिकीय विकिरण अवपात से बचने के लिए क्या खाया जाता है? बताओ भाई क्या खाया जाता है? Potassium iodide. क्या खाते हैं? Potassium iodide. सौर विकिरण पृथ्वी पर किन तरंगों के रूप में प्राप्त होता है? बताओ किन तरंगों के रूप में प्राप्त होता है? याद रखना विद्युत चुंबकीय लघु तरंग। किसके रूप में? विद्युत चुंबकीय लघु तरंग। ग्रीन हाउस प्रभाव का प्रत्यक्ष परिणाम क्या होगा? तो याद रखना ग्लेशियर जो हैं वो पिघलने लगेंगे। क्या होने लगेगा? ग्लेशियर पिघलने लगेंगे। भारत का पर्यावरण शिक्षा केंद्र कहाँ है? बताओ जो पर्यावरण शिक्षा केंद्र है ये कहाँ है? तो याद रखना ये अहमदाबाद में है। कहाँ है ये? अहमदाबाद में। कोहरे के आर पार देखने में क्या सहायक है? बताओ अगर घना कोहरा हो, आपको आर पार देखना हो तो उसमें आपके लिए सहायक क्या है? याद रखना अवरक्त विकिरण। क्या है अवरक्त विकिरण? बताइए भविष्य का ईंधन किसे कहते हैं? मतलब भविष्य का ईंधन बताओ किसे कहते हैं? तो याद रखना हाइड्रोजन को कहते हैं। किसे कहते हैं? हाइड्रोजन को। आगे बढ़ते हैं, सबसे ज़्यादा जैव विविधता कहाँ पाई जाती है? बताओ सबसे ज़्यादा पूछ रहे हैं जो जैव विविधता है वो कहाँ पाई जाती है? याद रखना ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में। सामान्य बातचीत करने में ध्वनि तीव्रता कितनी होनी चाहिए? बताओ भाई कितनी होनी चाहिए? तो याद रखना 60 डेसिबल। कितनी होनी चाहिए? 60 डेसिबल। आगे बढ़ते हैं, रेड डाटा बुक का संबंध किससे है? बताओ रेड डाटा बुक का संबंध किससे है? तो याद रखना विलुप्त के संकट से ग्रस्त जीवों से। आगे बढ़ते हैं, ग्रीन पीस क्या है? बताओ ये ग्रीन पीस क्या है? बताओ आता है यदि आपको तो आप कमेंट बॉक्स में छाप दो, नहीं आता है तो अच्छे से सीखो। तो याद रखना ग्रीन पीस जो है ये पर्यावरण योजना है। विश्व वन्य जीव कोष द्वारा प्रतीक के रूप में किस पशु को लिया गया है? तो याद रखना जो पांडा है, पांडा को लिया गया है। आगे बढ़ते हैं, ताजमहल के पीले पड़ने तथा उसके क्षरण होने के मुख्य कारण क्या हैं? तो याद रखना अम्लीय वर्षा। क्या है? अम्लीय वर्षा। ताजमहल का जो रंग पीला हो रहा है ये अम्लीय वर्षा का प्रभाव है। फोटोकॉपी मशीन में कौन सी गैस उत्पादित होती है? तो याद रखना फोटोकॉपी जो मशीन है उसमें ओजोन गैस उत्पादित होती है। कौन सी गैस होती है? Ozone gas.
वायुमंडल में सर्वाधिक कौन सी गैस पाई जाती है? तो सर्वाधिक गैस नाइट्रोजन पाई जाती है और ये इकहत्तर प्रतिशत है। कितनी है? इकहत्तर प्रतिशत। संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम का मुख्यालय कहाँ है? तो याद रखना यूएनईपी का मुख्यालय नैरोबी यानी केन्या में है। प्रॉक्सी एसिटिल नाइट्रेट जिसे पेन कहते हैं, बताइए ये क्या है? जल्दी जल्दी से आंसर बताओ ये क्या है? तो याद रखना ये वायु प्रदूषक है। क्या है ये? वायु प्रदूषक है। बॉड किससे संबंध है? बताओ बीओडी किससे संबंध है? सभी लोग बताओ जल्दी से बीओडी किससे संबंध है? तो याद रखना जल प्रदूषण से संबंधित है। किससे संबंधित है? जल प्रदूषण से। जल प्रदूषण को मापने के लिए कौन सा परीक्षण किया जाता है? बताओ यदि हमें जल प्रदूषण मापना हो तो कौन सा परीक्षण करेंगे? तो याद रखना बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड। भारत में वृक्षों का आदमी किसे कहा जाता है? बताओ भाई वृक्षों का आदमी किसे कहते हैं? याद रखना सुंदरलाल बहुगुणा को। किसे कहते हैं? सुंदरलाल बहुगुणा को। चलिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।